My dear friend, मेरा नाम है अशोक गोयल और आप देख रहे हैं न्यू मोबाइल टेक्निकल सॉल्यूशन। तो दोस्तों मेरे पास में एक मोबाइल है सैमसंग का J5 prime, इसके अंदर एफ आर पी लगा हुआ है। तो दोस्तों देखते हैं इसका एफ आर पी हम कैसे निकालेंगे। तो सबसे पहले तो हम नेट कनेक्ट कर लेते हैं। मैं अपने पासवर्ड डाल देता हूँ। और जिस भाई ने अभी भी हमारे चैनल को subscribe नहीं कर रखा है तो पहले दोस्तों चैनल को subscribe कर लीजिए और लाइक भी कर लीजिए। इसके बाद हम कनेक्ट कर लेंगे। और मैं आपको दोस्तों एक बात बता दूं, इस android 8 वर्जन है, इसके अंदर ना तो टॉकबैक का मेथड काम करता है और ना ही जो सिम से हम नोटिफिकेशन निकालते हैं वो मेथड काम करता है। तो दोस्तों आपको वीडियो कंप्लीट देखना पड़ेगा जब भी आपको कुछ समझ में आएगा। इसके लिए क्या करना पड़ेगा दोस्तों, हमें एक सिम लेना पड़ेगा। इसके अंदर हमें सिम पिन लगाना पड़ेगा। मैं एक बार दिखा दूँगा आपको इसका एफ आर पी कहाँ लगा हुआ है। इसके अंदर सिम के अंदर पिन लगा लेना है। अगर किसी भाई को सिम के अंदर पिन लगाने का नहीं पता है तो वो मेरे से कॉल करके पता कर सकते हैं। वैसे कोई भी कीपैड फ़ोन के अंदर डाल के सिम पिन के अंदर जाके सिम के अंदर पिन लगा सकते हैं। ये आप देख पा रहे हो यहाँ पे कोई स्किप का ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो हम स्टार्टिंग से बैक आ जाएंगे और अब हम सिम के अंदर पिन लगा के इसके अंदर सिम डालेंगे। ये मैंने आइडिया की सिम के अंदर पिन लगा रखा है। ये कोई इश्यू नहीं है, कोई भी सिम हो। सिम डालते ही फ़ोन ऑटोमेटिक डिवाइस लॉक दिखा देगा। ये आप देखो ऐसे ये पिन मांगेगा। तो मैं क्या करना है दोस्तों, पिन नहीं लगाना। यहाँ पे जैसे ही हम सिम को इंसर्ट करेंगे और इसका पावर बटन दबा देंगे, स्क्रीन ऑफ कर देंगे। ऐसे मैंने स्क्रीन ऑफ कर दी। हम स्क्रीन ऑन करेंगे। अब यहाँ पे इसको ओके कर देंगे। ये कहीं नहीं जाने वाला। अब यहाँ पे पहले हम नोटिफिकेशन निकाल लेते हैं, लेकिन अब यहाँ पे नोटिफिकेशन नहीं आता है तो इसको हम एक मिनट के लिए रख देते हैं। और अब हमें कोई भी ब्लूटूथ लेना है दोस्तों, इसका हमें ब्लूटूथ ऑन करना है। ये मेरे पास में एम आई की नेक बैंड है, ब्लूटूथ ऑन कर दिया है। उसके बाद में आप ध्यान से देखना दोस्तों, जैसे यहाँ पे हम नोटिफिकेशन निकालते थे वहाँ पे एक बार सेटिंग पे क्लिक करके ब्लूटूथ पे क्लिक करना है हमें। जैसे हम सेटिंग पे क्लिक किया एक दो बार और ब्लूटूथ पे क्लिक कर देंगे। ये देखो इसने ब्लूटूथ उठा लिया है। ये आ गई एम आई नेक बैंड ब्लूटूथ।
इसके में कुछ नहीं करना है, एम आई नेक बैंड को कनेक्ट कर देना है। दो नंबर पे दिख रहा है आपको। और हमें आगे कोई प्रोसेस नहीं करना है, यहाँ पे एक बार ओके कर देना है। इसको डन नहीं करना है, कुछ भी नहीं करना है यहाँ से। मैं दिखा दूँ आपको एक बार, ये देखो M I neck band Bluetooth connect. अब यहाँ से कुछ नहीं करना है आपको, ब्लूटूथ को उठाना है और जो हमारा पावर बटन ऑन कर, करते हैं ना उसको दबाना है हमें। एक दो बार दबाएंगे इसको ऐसे, एक दो बार दबाना है, दबाए रखना नहीं है, दबाना है, प्रेस करना है, छोड़ना है। ये देखो ऑटोमेटिक गूगल ओपन हो गया। अब हम यहाँ पे बोल देंगे गूगल डॉट कॉम, ये हमारा गूगल पेज आ गया है। अब हम सिम को निकाल देंगे, इसका कोई इश्यू नहीं है। अब हमें यहाँ पे टाइप करना है Chrome, C H R O M E Chrome. इसके हम एक्सेप्ट करेंगे, नेक्स्ट करेंगे, नो थैंक्स कर देंगे। इसके बाद में हमें टाइप करना है W W W dot A double D R O M dot com slash bypass, ये आप देख पा रहे हो। इसके बाद में हमें दो फाइलें डाउनलोड करनी पड़ेगी यहाँ से। इसका दोस्तों मेथड थोड़ा सा अलग हटके है अलग मोबाइलों से। एक तो करेंगे हम अपेक्स लंचर डाउनलोड करेंगे अपेक्स लंचर, और इसके बाद हम करेंगे F R P एड्रोम ए पी के, ये दिख रहा है आपको, इसको डाउनलोड कर लेंगे हम। इसके बाद ट्रिपल डॉट्स पे जाएंगे, डाउनलोड पे जाएंगे, जहाँ हमने डाउनलोड कर रखी है। दोस्तों इस मोबाइल में मैंने बहुत ट्राई किया था, आप सोच रहे हैं इतनी फाइलें डाउनलोड कर रखी है, तो मैंने बहुत ट्राई किया था, उसके बाद ही वीडियो बनाई है मैंने। ये हमारी फाइल डाउनलोड हो रही है F R P एड्रोम डॉट ए पी के, इसको हम इंस्टॉल करेंगे पहले, नेक्स्ट करेंगे, इंस्टॉल कर देंगे।
इसको हम डन करेंगे, अपेक्स लॉन्चर को इंस्टॉल करेंगे, इसको हमें ओपन करना है। इसको हम ओपन कर देंगे। ओपन करते एक बार मोबाइल खुल जाएगा। इसके बाद हम सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद में हमें जाना है biometric and security, biometric and security. फिर हमें जाना है अदर सिक्योरिटी सेटिंग। इसके बाद में हमें जाना है डिवाइस एडमिन ऐप। इसके बाद में यहाँ पे अनटिक करके डीएक्टिवेट कर देंगे इसको, फाइंड माई डिवाइस को। अब बैक हो जाएंगे हम। अब हमें जाना है दोस्तों ऐप्स के अंदर, बैक करके ऐप्स के अंदर जाएंगे। यहाँ पे देखना हमें गूगल प्ले सर्विस, इसको हम डिसेबल कर देंगे। बैक, गूगल प्ले स्टोर, इसको भी हम डिसेबल कर देंगे। इसके बाद हमें सिंपली बैक आ जाना है। अब हमें जाना है क्लाउड एंड अकाउंट्स पे। इसके बाद अकाउंट्स पे, अब हमें जाना है ऐड अकाउंट पे। अब हमें जाना है गूगल के अंदर। अब हमें अपना जीमेल और password पता होना चाहिए, कोई भी जीमेल हो कोई इशू नहीं है। और अब हमें यहाँ से पता नहीं है तो यहाँ से नई जीमेल भी बना सकते हैं, लेकिन मेरे को मैं एक जीमेल बना के रख रखा है मैंने अलग से, जिसका मेरे को password भी पता है, तो मैं अपनी जीमेल डाल देता हूँ। कोई भी जीमेल हो दोस्तों जिसका आपको password पता हो वो जीमेल डाल देना इसके अंदर। और बाद में आपको ये भी बताऊंगा अभी इस जीमेल को हम रिमूव कैसे करेंगे, क्योंकि हम कस्टमर को अपनी जीमेल आईडी नहीं दे सकते। इसके बाद नेक्स्ट करेंगे। इसके बाद मैं अपना password डाल देता हूँ जीमेल का। इसके बाद हम नेक्स्ट कर देंगे, स्किप करेंगे, एग्री करेंगे।
ओपन ऐप, इसके बाद हम बैक कर देंगे, दोबारा हम ऐप, ऐप के अंदर जाएंगे। अब हमने जो दो फाइल डिसेबल किया था इसको छोड़ो, हम सीधा ऐप्स के अंदर ही जाएंगे। इसके अंदर जाने के बाद में हमें ये आप देख पा रहे दो file disable, Google Play service, इसको इनेबल कर देंगे। अब बैक करेंगे और गूगल प्ले स्टोर इसको भी हम इनेबल कर देंगे। अब बैक करेंगे। अब हमें दोस्तों कुछ नहीं करना है, मोबाइल को दोस्तों सिंपली रिस्टार्ट करना है। एक बार रिस्टार्ट कर देंगे। यहाँ पे वीडियो दोस्तों मैंने थोड़ी स्किप कर रखी है ताकि आपका टाइम भी ख़राब ना हो और आपका काम भी बन जाए। स्टार्ट पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट करेंगे, एग्री करेंगे टिक मार्क करके। ये देखो आप पा रहे हो जो हमने जीमेल डाली थी वो ऐड हो गई है। इसका बाद नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट कर देंगे, हमें कोई बैकअप नहीं लेना है, ना कोई बैकअप मिला है। इसके बाद नो थैंक्स पे करके स्किप कर देंगे। दोस्तों वीडियो को ध्यान से देखना है और दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आए तो अपने दोस्तों को भी शेयर करना है ताकि वो भी इस वीडियो का लाभ उठा सके। एक्सेप्ट कर देंगे और एक कमेंट मेट करके ज़रूर बताना है दोस्तों, कोई कमी है वो भी आपको बताना है और अच्छी लगी तो भी आपको बताना है। यहाँ पे कोई रिस्टोर नहीं करना है हमें। स्किप कर देंगे, स्किप कर देंगे, स्किप, फिनिश कर देंगे, यहाँ पे ऑल डन कर देंगे। इसके बाद इंग्लिश सेलेक्ट कर देंगे, कोई लैंग्वेज कर सकते हैं, नेक्स्ट कर देंगे, कंटिन्यू कर देंगे, स्किप करेंगे, स्किप करेंगे, इंस्टॉल करेंगे। अब हमने जो दो फाइल इंस्टॉल की थी अब इनको हम रिमूव कर देंगे। एक तो अपेक्स लंचर, एक जो एफ आर पी आई ड्रोम वाली फाइल, दोनों को हम इंस्टॉल कर देंगे यहाँ से।
इंस्टॉल कर दिया और दूसरी फाइल को भी हम इंस्टॉल कर देंगे अपेक्स लॉन्चर को। अब मैं आपको बताऊंगा कि जो हमने जीमेल डाला था उसको हम इंस्टॉल कैसे करेंगे। पहले हम इस फाइल को रिमूव कर देते हैं अपेक्स लॉन्चर को। अब सेटिंग में जाएंगे, क्लाउड एंड अकाउंट्स पे जाएंगे। अब अकाउंट पे जाएंगे, जीमेल पे ओके करेंगे और रिमूव अकाउंट कर देंगे। दोस्तों इस प्रकार से हम इस जीमेल को रिमूव कर देंगे और कस्टमर को रिस्टोर करके मोबाइल को दे देना है। तो दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।